मध्य प्रदेश में चुनाव आयोग ने उन मतदाताओं को सम्मानित किया जिन्होंने देश में पहले आम चुनाव के बाद से मतदान में हिस्सा लिया और अंतर्राष्ट्रीय वृद्धजन दिवस के अवसर पर 100 वर्ष की आयु पूरी कर ली। कार्यक्रम राज्य के सभी जिला मुख्यालयों में शनिवार को आयोजित किया गया। मतदाताओं को सीईओ द्वारा प्रशस्ति पत्र, शॉल और श्रीफल दिया गया। चुनाव आयोग के अनुसार मध्य प्रदेश में 100 वर्ष से अधिक के चार हज़ार एक सौ अड़सठ मतदाता हैं। देखिए रिपोर्ट। चुनाव आयोग ने शनिवार को मध्य प्रदेश में अंतर्राष्ट्रीय वृद्धजन दिवस के अवसर पर 100 वर्ष और उससे अधिक आयु के मतदाताओं को सम्मानित किया। मध्य प्रदेश के मुख्य निर्वाचन अधिकारी अनुपम राजन ने कहा कि राज्य में 100 वर्ष से अधिक आयु के चार हज़ार एक सौ अड़सठ मतदाता हैं, जिनमें से 3040 महिलाएँ हैं और 1128 पुरुष हैं। इनमें से आठ सौ बासठ शहरी क्षेत्रों में रहते हैं, जबकि 3,306 मतदाता गांवों में रहते हैं। उन्होंने कहा कि ग्रामीण इलाकों में चुनाव आयोग ने उन मतदाताओं को सम्मानित किया जिन्होंने देश में पहले आम चुनाव के बाद से मतदान में हिस्सा लिया है और अंतर्राष्ट्रीय वृद्धजन दिवस के अवसर पर 100 वर्ष की आयु पूरी कर ली है या पार कर चुके हैं।
देखिए, आज अंतर्राष्ट्रीय वृद्धजन दिवस है एक अक्टूबर को। तो इसके तहत हम लोगों ने प्रयास किया कि हमारे यहाँ जो बुज़ुर्ग हैं उन मतदाताओं का सम्मान किया जाए। एक तो ये है कि एक समाज को एक संदेश भी जाता है कि हमें अपने बुज़ुर्गों का सम्मान करना चाहिए। और ये वो मतदाता हैं, जैसे आज हमने देखा इस कार्यक्रम में जो सौ वर्ष से अधिक आयु के थे, ये वो मतदाता हैं जिन्होंने संभवतः प्रथम आम निर्वा, प्रथम जो आम चुनाव हुए थे उन्नीस सौ इक्यावन बावन में, तब से लेकर अभी तक निरंतर मतदान किया है। चाहे किसी भी प्रकार का चुनाव हो, लोकसभा का रहा हो, विधानसभा का रहा हो या स्थानीय निर्वाचन रहा हो, तो इनके द्वारा लोकतंत्र की मजबूती में जो योगदान किया गया है इतने लंबे समय तक, उसको एक तरह से उसको रिकग्नाइज़ किया जाए, उसको एक उसको पहचाना जाए और उस योगदान के लिए उनको सम्मानित किया जाए।
सर ऐसे जो।
प्रखंड स्तरीय अधिकारियों की अध्यक्षता में प्रत्येक जिले में एक समिति गठित की गई है। पैनल में एक राजस्व अधिकारी, एक स्थानीय शिक्षक, पंचायत सचिव, आंगनबाड़ी कार्यकर्ता और रोजगार सहायक सदस्य शामिल है। गौरतलब है कि उज्जैन जिले की तराना विधानसभा सीट की सलना कॉलोनी निवासी 118 वर्षीय धन्नाजी सबसे बुजुर्ग पुरुष हैं, जबकि जबकि सबसे उम्रदराज महिला barwani जिले के पनसेमल कस्बे की 111 वर्षीय कुंवरी बाई है। Bureau report, MP news, Bhopal.